विश्व हिंदू पईशत खेरतल की और से प्रांग सहसंपर प्रमुक योगेश गोयल के नेतरत में बांगला देश में हो रहे हिंदू पर अत्याचारों के विरोध में उप तहसीलदर मौनिका शर्मा को राश्टपती के नाम ग्यापन सौपा प्रेखन मंत्री शाम सैनी ने बताए कि ग्यापन में बांगला देश में हिंदू पर जियादियों के हमलेवे धर्म इस्तलो पूजा पांडालों को तहस नैस करने के बाद हिंदू परिवारों पर लगातार आक्रमन हो रहे हैं दुर्गा पूजा के दौरान बांगला देश में 22 से जादा जिलो में हिंसा की घटनाई घट चुकी है हिंदू के 150 से जादा दुर्गा पूजा पांडालो वह इसकौन मंदिर को आक के हवाले कर दिया हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों को तोड़ दिया गया इतना सब होने के बाद भी बांगला देश सरकार आँख बंद करके बैठी हुई है इस वीबत सकांडो को देखकर विश्व हिंदू परिशद ने बांगला देश सरकार से हिंदू पर हो रहे आक्रमन वे अत्याचार को रोकने के लिए कड़े कदम उठाई जाने की मांग की है साथी भारत सरकार से बांगला देश सरकार परिंग घटनाओं को रोकने के लिए दबाव बनाने की मांग की गई ग्यापन के तुड़ान प्रखंड अद्द्यक्ष लाकेश शर्मा प्रखंड मंतरी शाम सैनी शालो गुपता प्रकार शर्मा गर्वेश आचारे कैलाश आ चाले सूरत जोशी आधिकारे करता उपस्तित रहे